दोस्तों, आज मैं आपको home theater के repairing से रिलेटेड एक छोटी सी जानकारी देने वाला हूँ। हो सकता है आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो। कभी भी आपके पास home theater repairing के लिए आता है तो अगर उसमें साउंड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो यहाँ पर आपने क्या क्या काम करना है इस वीडियो में मैं आपको क्लियर करवा देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको इसका बोर्ड दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये इसका बोर्ड है और यहाँ पर इसमें तीन ic लगी हुई है। बीस तीस नंबर वाला ये home theater है, टी डी ए बीस तीस ic वाला ये home theater है। तो यहाँ पर जो ये बीस तीस ic लगी हुई है, इसमें पांच लेग होती हैं। तो पांच लेग में चौथे नंबर की लेग आपकी स्पीकर के आउटपुट की होती है। कभी भी home theater में से स्पीकर में से कोई भी साउंड आउटपुट ना हो, या फिर ज़ोर से हमिंग की आवाज़ आए, या फिर बहुत ही कम साउंड आ रहा हो, तो यहाँ पर ic से रिलेटेड प्रॉब्लम देखने के लिए मिलता है। ic के चौथे नंबर की पिन से स्पीकर के लिए आउटपुट होता है। एक वायर ग्राउंड से उठती है और एक चौथे नंबर की पिन से उठती है, तो तब जाके स्पीकर के दो दोनों पॉइंट्स पे वो लगती है। अब यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि कौन सी ic किस चैनल को कंट्रोल करती है, आपने कैसे पहचानना है। तो सबसे पहले आपने यहाँ पर देखिए, मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर यहाँ से आउटपुट होता है। ये इनपुट के लिए दिए गए हैं, यहाँ पर AUX का कनेक्शन होता है और इनमें आउटपुट होता है यहाँ पर और यहाँ पर, ये लेफ्ट के लिए और ये राइट के लिए आउटपुट होता है। अब आपने कैसे पता करना है कि कौन सी ic किस चैनल को कंट्रोल कर रही है, तो आपने सिंपल तरीके से यहाँ पर देखिए, इस बोर्ड को इस तरीके से उल्टा करना है, इस तरीके से उल्टा करना है। एग्जाम्पल के लिए देखिए, सबसे पहले इस तरीके से दिखाता हूँ और पांचों लेग आपको दिखाता हूँ ic की। ध्यान से देखिए और समझिए। और मल्टीमीटर को यहाँ पर मैंने बजर की रेंज पे रखा हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये देखिए, अब यहाँ पर इन दोनों में से लेफ्ट चैनल, इन दोनों में से राइट आउटपुट होता है। चार स्पीकर के लिए यहाँ पर पॉइंट दिए गए हैं। एक ic इन दोनों को कंट्रोल कर रही है और एक ic इन दोनों को कंट्रोल कर रही है। अब यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए आपके पास जो home theater है, इन दोनों में से साउंड नहीं आ रहा है, तो आपको कैसे पता करना है कि इन दोनों की कौन सी ic इन दोनों को कंट्रोल कर रही है। तो एग्जाम्पल के लिए सबसे पहले आपको एक ic दिखा देता हूँ। एक ic की पिन ये है, एक ic की ये है और एक ic की ये है। मैं आपको और भी थोड़ा सा जूम करके यहाँ पर क्लियर करवा देता हूँ। देखिए, शायद अब आपको क्लियर दिख रहा होगा। ये देखिएगा, इसकी पिन कैसे गिनी जाती है। ये ic का ये फ्रंट साइड है और फ्रंट साइड है तो ऐसे ic गिनी जाती है। ये देखिएगा, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो ये चौथे नंबर की पिन है, यानी कि एक, दो, तीन, चार, ये चौथे नंबर की पिन है हमारी स्पीकर के लिए जाती है। तो एक, दो, तीन, तीन आईसी जो लगी हुई है, दो हमारी लेफ्ट राइट के लिए होती हैं और एक हमारी बेस के स्पीकर के लिए होती है। अगर कभी बेस नहीं आए तो हमने बेस की आईसी को चेंज करना होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब आपने पता करना है कि कौन से चैनल को कौन सी आईसी कंट्रोल कर रही है, तो आपने वहाँ पर देखिए इसके अंदर आपने इस तरीके से इसको डाल देना है अंदर पे, और यहाँ पर सभी आईसी के पाँचवें पाँच सॉरी चौथे चौथे नंबर की लेग पे आपने इसको अटैच करना है। जिस आईसी से कि चौथे लेग से बीप साउंड आए वही आईसी उस चैनल को कंट्रोल कर रही होती है। चलिए इसको हम चेक करते हैं, इसमें से नहीं आ रहा, इसमें से भी नहीं आ रहा है, और इसमें से इसको अंदर सही से अटैच करते हैं एक सेकेंड। हाँ ये देखिए इसके पाँचवें सॉरी चौथे लेग से देखिए बीप साउंड आ रहा है, यानी कि इस आईसी को, इस कनेक्टर को ये आईसी कंट्रोल कर रही है। और इनमें देखिए इनमें कोई भी साउंड नहीं आएगा। आपको रीडिंग नहीं देखनी है, सिर्फ साउंड सुनना है या फिर बजर सुनना है। देखिए औरों को आप इस तरीके से छोड़ दीजिएगा, कुछ ना कुछ रीडिंग आएगी उसको छोड़ दीजिए, सिर्फ जिसमें से बजर साउंड आपको सुनाई देगा वो आपके उस कनेक्टर की आईसी होगी। यानी कि इस कनेक्टर से अगर आवाज़ नहीं आ रही तो हमने इस आईसी को चेंज करना होता है, इस आईसी को, ठीक है। अब यहाँ पर अगर एग्जाम्पल के लिए आपको इन दोनों कनेक्टर से साउंड नहीं ना सुनाई दे तो आपने किस आईसी को चेंज करना होता है, चलिए हम देखते हैं। इसके बगल वाली आईसी ही इसकी होगी क्योंकि दोनों लेफ्ट राइट की आईसी साथ में ही होती है। अदर से यहाँ पर नहीं सुनाई देगा, देखिए अदर में सिर्फ रीडिंग आपको दिखाई देगी। तो यहाँ पर सिर्फ बजर साउंड पर अपने ध्यान देना है और इसके अंदर, इसके अंदर वाले में अटैच करना है, तब जाके वो सुनाई देगा इस तरीके से। और यहाँ पर देखिए, ये देखिए इस तरीके से आप पता कर सकते हैं कि इस चैनल की आईसी कौन सी है, इस चैनल की आईसी कौन सी है। और बाकी जो बची है वो हमारी बेस की आईसी है। अगर मैं इसके चौथे लेग को बेस के स्पीकर के साथ अटैच करता हूँ तो वहाँ पर वो यहाँ पर बजर मारेगा, क्योंकि ये जो आईसी है बेस के लिए लगी हुई रहती है। तो इस तरीके से आप पता कर सकते हैं। और यहाँ पर कभी भी आपको बता दूँ, आईसी से रिलेटेड सबसे ज़्यादा समस्याएं ही ज़्यादातर इस बोर्ड पे देखने के लिए मिलती हैं। कल मैंने इसका एक repairing का वीडियो डाला है, जिसको आज देखकर आप home theater repairing करना सीख सकते हैं। बस बेस और स्पीकर से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रहा था, छोटा सा फॉल्ट था, आसानी से मैंने उसको रिपेयर किया है। उसका लिंक आपको इसके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको आप देख सकते हैं। मेरा दूसरे चैनल भी है, उसे आप सब्सक्राइब करके उसमें भी बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर करना ना भूलिए।